हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। आज मैं आपको क्लास 12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी के chapter death of a partner from the book of T S Grewal का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 456 करवाने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स, ये है मेरे पास बुक क्लास 12 की t s grewal की अकाउंटिंग की बुक है, जिसमें पार्टनरशिप फर्म का वॉल्यूम नंबर 1 एडिशन है 2021। इसका मैं फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स क्वेश्चन कराऊंगा। ये देखिए, ये रहा बुक के fourth question, fifth question and six question. Fourth question है A B C were partners sharing profits in the ratio of 4 is to 3 is to 2. A died, B and C will share the future profit in the ratio of 2 is to 1. Determine the gaining ratio. तो चलिए इसमें हमें गेन रेशियो निकालना है। मैं आपको ये क्वेश्चन करके देता हूँ। फोर्थ क्वेश्चन, सबसे पहले हम लिखेंगे इसकी ओल्ड रेशियो क्या है। ए बी सी की जो रेशियो है four is to three is to two है और वो क्या है ओल्ड रेशियो। इसको क्या बोलेंगे ओल्ड रेशियो। तो उसके बाद गेनिंग रेशियो क्या चीज़ है, तो डाइड कौन हुआ, ए डाइड हो गया, ए डाइड हो गया, चलो ठीक है। उसके बाद, अ, न्यू रेशो क्या आएगी, न्यू रेशो ऑफ बी और सी की यहाँ पे क्वेश्चन में ही गिवन है। क्वेश्चन में कितनी गिवन है, टू इज टू वन, ठीक है जी। और उसके बाद हमें क्या निकालना है, गेनिंग रेशो। गेनिंग रेशो क्या चीज़ है, गेनिंग रेशो है हमारे पास कैसे आती है, वो आती है न्यू माइनस ओल्ड करके। तो बी का गेन कैसे आएगा, दो बाई तीन माइनस इसका रेशो क्या है, तीन बाई चार तीन सात दो नौ, तो इसको नौ तीन दूनी छः माइनस तीन और ये तीन बाई नौ आ गया। और सी का क्या आएगा, अ, एक बाई तीन और उसमें से उसका ओल्ड दो बाई नौ माइनस कर दो, तो ये आ जाएगा नौ तीन माइनस दो एक बाई नौ। तो gaining ratio between B and C कितनी आ गई, थ्री इज टू वन। ये आपका आंसर है, आप बुक के साथ भी मिला लीजिए, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए ये सिंपल क्वेश्चन था, मैं आपको अगला क्वेश्चन करवाता हूँ, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन का हम पहले ए पार्ट करेंगे। <coughs> फिफ्थ क्वेश्चन का हम पहले ए पार्ट करेंगे। यह है X W X Y Z, ये चार नाम गिवन है, ठीक है जी, चार नाम गिवन है। उसकी रेशो हमारे गिवन है one by three, one by six, again one by three and one by six. पहले तो हमें इनका ओल्ड रेशो को इसको, अ, कॉमन डिनोमिनेटर पे ले आते हैं नीचे छः करने के लिए। ये two is to one is to two is to one हो जाएगा, ठीक है बेटे। ये रेशो बन गई इनकी ओल्ड रेशो, क्योंकि नीचे छः कॉमन चाहिए ना, तो फिर इसको दो से मल्टीप्लाई कर दिया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से, इसको भी कर दिया हमने दो से। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, अब वो क्या कह रहा है कि वाई डाइड, वाई डाइड हो गया, चलो कोई दिक्कत नहीं है, वाई डाइड हो गया। एंड, uh, डब्ल्यू एक्स, डब्ल्यू एक्स और जेड है, उन्होंने डिसाइड किया कि उनकी फ्यूचर प्रॉफिट रेशो क्या होगी, इक्वल, तो इसका मतलब वन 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 होगी, तो ये आ गई न्यू रेशो, ये क्या आ गई न्यू रेशो। तो इसी के साथ हम क्या करेंगे, अब वो क्या कह, कह रहा है हमें करने को, कैलकुलेट गेनिंग रेशो। तो गेन कैसे निकलेगा, गेन आएगा न्यू माइनस ओल्ड रेशो।
तो पहले डब्ल्यू का कैलकुलेट कीजिए, one minus one by three minus उसका हिस्सा कितना, दो बाई छः, तो ये छः दो माइनस दो उसका ज़ीरो आ गया। उसके बाद एक्स का वन बाई थर्ड है और उसकी जो ओल्ड रेशो है वो है वन बाई सिक्स, तो ये आ जाएगा छः, ये आ गया दो माइनस एक, एक बाई छः। और उसके बाद जेड का, जेड का एक बाई तीन और माइनस एक बाई छः ही है उसका, ठीक है। तो ये आ गया छः दो माइनस एक, एक बाई छः। तो गेनिंग रेशो कैसे आ गई, गेनिंग रेशो जो आई तो हमें ऐसे लिखना पड़ेगा अब डब्ल्यू एक्स और जेड की, इसकी तो ज़ीरो आ गई, वन इज टू वन, ये इनका गेन आ गया, ठीक है जी। ये आप बुक के साथ मिला लीजिए, यही आंसर है ना, हाँ ठीक है जी, यही आंसर है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करें, चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब फिफ्थ क्वेश्चन का बी पार्ट। तो ये स्टूडेंट्स ये रहा फिफ्थ क्वेश्चन का बी पार्ट। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या गिवन है हमें, ए बी और सी गिवन है। ए और B C, A B C given है, उनकी रेशियो है four is to three is to two, ये क्या है ओल्ड रेशो। तो उसके बाद क्या है, उसमें सी डाइड है, सी डाइड है। तो अब वो क्या कह रहा है कि A takes, A takes four ninth of C share and balance is taken by B. तो फिर बैलेंस किस कितना बचा, फाइव बाई नाइन ही बचा ना बेटा। अगर एक हिस्सा उसमें से फोर नाइन वो ले गया तो रिमेनिंग कितना बचा, नौ माइनस चार कर लो तो ये पाँच बाई नौ ही बचा ना, तो ये बी ले गया ऑफ सी, ठीक है। ये दोनों टेक कर लेंगे तो ये इनकी गेनिंग रेशो आ जाएगी, ये क्या आ जाएगा इनका गेनिंग रेशो आ जाएगी। ओके जी, तो चलो अब इसको इसमें उनके ओल्ड में के साथ मतलब सी के शेयर के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो ए का गेन कैसे आएगा, सी का हिस्सा कितना है दो बाय नौ, तो दो बाय नौ का चार बाय नौ, ये कितना आ गया आठ बाय एट्टी वन। और बी का गेन कितना आ जाएगा दो बाय नौ का पाँच बाय नौ, तो ये आ गया दस बाय एट्टी वन। तो ए और बी की अगर मैं गेनिंग रेशो बात करूं तो एट और ten that is four by five आ जाएगी। तो बुक के साथ आंसर मिलाइए जरा, इसका गेनिंग रेशो आ रहा है फोर बाय फाइव, यस आ गया। तो अब हमें क्या फाइंड करना है, न्यू रेशो। न्यू रेशो कैसे फाइंड करेंगे, इसमें करेंगे old ratio plus gain. Old ratio A की कितनी है बेटा फोर बाई नाइन और plus eight by eighty one, तो इसमें कितना आ गया एट्टी वन, नौ चौका छत्तीस जमा आठ, ये आ गया forty four by eighty one, ठीक है जी। और उसके बाद हमारे ये है ए का गेन, ए का न्यू निकल आया और बी का न्यू आएगा, उसका ओल्ड कितना तीन बाई नौ जमा टेन बाई एट्टी वन, तो ये आ गया एट्टी वन, नौ तिया सताईस जमा दस, तो ये आ गया सैंतीस बाई एट्टी वन। तो ए और बी की जो रेशो है वो है forty four and thirty seven, ये आ जाएगी न्यू रेशो, ठीक है बेटे, ओके जी। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन का सोल्यूशन, ठीक है। अब हम करेंगे सिक्स क्वेश्चन। तो चलिए सिक्स क्वेश्चन मैं आपको कराता हूँ, सिंपल क्वेश्चन है सिक्स भी।
उसमें क्या गिवन है हमें, सिक्स क्वेश्चन मैं यहाँ लिख रहा हूँ, सिक्स क्वेश्चन। तो सिक्स क्वेश्चन में हमें गिवन है केशव, ये है केशव, और कौन है बेटे दूसरा निर्मल, और तीसरे कौन है पंकज, पंकज। तो ये है five is to three is to two. तो Pankaj died, Pankaj died, Pankaj died हो गया। And his share is taken by Keshav, his share is taken by Keshav. तो इसका मतलब और तो किसी को कुछ नहीं मिला, तो केशव का न्यू कैसे बन जाएगा, केशव्स न्यू शेयर बनेगा ओल्ड प्लस पंकज शेयर, मतलब पंकज का शेयर तो उसका गेन है ना सारा, और तो दूसरा पार्टनर को तो कुछ नहीं मिला, तो सारा इसको मिल जाएगा। ये आ जाएगा पाँच बाय दस जमा उसका हिस्सा कितना, दो बाय दस, दो बाय दस, तो ये आ जाएगा सात बाय दस। और दूसरा कौन है, निर्मल, निर्मल के शेयर में कोई चेंज नहीं आएगा, निर्मल के शेयर में न्यू शेयर कैसे आएगा, नो चेंज, नो चेंज। तो ये कैसे आ गया फिर बेटे, ये आ गया निर्मल का शेयर तीन बाय दस। तो जो न्यू रेशो बनी वो बनी seven is to three, new ratio कितनी बनी सेवन इज टू थ्री। किसकी बनी बेटा ये, केशव की, और पंकज तो डाइड हो गया ना, केशव और निर्मल की। ये है केशव और निर्मल। तो आप बुक के साथ एक बार आंसर मिला लीजिए, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट्स, ये तीनों क्वेश्चन यहीं पे कंप्लीट होते हैं और मैं वीडियो भी यहीं कंक्लूड करता हूं। आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ गए होंगे ये तीनों क्वेश्चन। अगली वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है जी, और वीडियोस वहां से देखते रहना। ओके जी, डन।